जी हाँ दोस्तों, अगर आप भारत के टॉप तीन बैंक में शुमार Bank of Baroda में अपना zero balance saving account open करवाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफी बेनिफिशियल साबित होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको Bank of Baroda में zero balance saving account open करने की प्रक्रिया को लाइव प्रोसेस के माध्यम से समझाने वाला हूँ। यहाँ पर आपको बैंक से जुड़ी हर फैसिलिटीज फ्री में देखने को मिल जाती है, जैसे कि डेबिट कार्ड की सुविधा, UPI payment, internet banking, cheque book, passbook आदि। दोस्तों, आप ऑनलाइन किसी भी बैंक में अकाउंट ओपन करने से पहले उस अकाउंट से रिलेटेड सारे टर्म और कंडीशन को अच्छी तरह से समझ ले, उसके बाद ही उस अकाउंट के लिए अप्लाई करें। मैं आपको इस अकाउंट को ओपन करने के लाइव प्रोसेस के साथ साथ इसके टर्म और कंडीशन जैसे कि इसके फीस व चार्ज, बेनिफिट्स, एलिजिबिलिटी आदि को स्टेप बाय स्टेप बेहतर ढंग से समझाने का पूरा प्रयास करूंगा। तो फ्रेंड्स, आइए जान लेते हैं इस बैंक की हिस्ट्री ताकि आपको इस बैंक के बारे में अच्छी तरह से पता चल जाए। Bank of Baroda भारत का एक सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है। भारतीय स्टेट बैंक व पंजाब नेशनल बैंक के बाद यह इस क्षेत्र का तीसरा सबसे बड़ा बैंक है। अब तक इस बैंक ने पूरे विश्व में 132 मिलियन से अधिक कस्टमर तक अपनी सेवाएं पहुंचाई हैं। इस बैंक की भारत में 8214 ब्रांच व 10,033 एटीएम मशीन केंद्र हैं। इस बैंक की स्थापना सन 1908 में सयाजीराव गायकवाड़ के द्वारा वडोदरा गुजरात में की गई थी। वर्तमान में इस बैंक के चेयरमैन हसमुख अधिया हैं। सितंबर 2018 में विजया बैंक व देना बैंक को इस बैंक में मर्ज कर दिया था। यह बैंक ग्राहकों को Saving account के साथ साथ home loan, personal loan, fixed deposit, credit card आदि सेवाएं प्रदान करता है। इस बैंक की सबसे मजेदार बात भी आपके साथ शेयर करना चाहूंगा कि इस भारतीय बैंक की भारत के अलावा विश्व के 24 से अधिक देशों में इसकी 1000 शाखाएं मौजूद है, जो भारत के लिए काफी गौरव की बात है। इस अकाउंट को ओपन करने के लिए आपके पास आधार कार्ड व पैन कार्ड का होना जरूरी है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के आज के इस खास वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये चैनल का एनालिटिक्स है जो कि बता रहा है कि इस चैनल को सिर्फ 2% से कम ही लोग सब्सक्राइब करते हैं। बाकी 98% लोग वीडियो तो रेगुलर देखते हैं बट चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। तो प्लीज दोस्तों, चैनल को अभी सब्सक्राइब करो और वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर करना। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस अकाउंट को ओपन करने के लिए सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाना है। उस लिंक पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। बेसिकली यहाँ पर आपको जो है zero balance account का इंटरफेस नहीं दिखेगा, तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको इस वेबसाइट पर आ जाना है। इस वेबसाइट पर आने के बाद आप जब नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको जीरो बैलेंस वाला इंटरफेस नहीं दिखेगा। उसके लिए यहाँ पर आपको जो है सर्च बॉक्स में आपको यहाँ पर आ जाना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है जीरो बैलेंस। ये आप जैसे ही सर्च करोगे तो आपके सामने नीचे कुछ इस प्रकार के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। जीरो बैलेंस आप सर्च करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका एक अकाउंट आपको देखने को मिल जाएगा, Baroda insta click saving account. इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा।
यही है एकमात्र zero balance account bank of Baroda के अंदर जिसे आप खोला कर जो है इस अकाउंट का लाभ उठा सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको जो है कोई भी बैलेंस यहाँ पर आपको नहीं रखना पड़ता है, मेंटेनेंस चार्ज यहाँ पर आपका कुछ भी नहीं है, साफ साफ शब्दों में लिखा हुआ है। तो इस अकाउंट को ओपन करने से पहले आइए जान लेते हैं इसके अंदर आपको कौन कौन से फीचर्स देखने को मिलेंगे और कौन कौन से यहाँ पर आपको डेबिट कार्ड चार्ज वगैरह देखने को मिलेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल कर देना है। जैसे नीचे आप स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आपको सबसे पहले ओवरव्यू में आपको देखना है इंस्टा Saving account है। सबसे पहले आपका आसानी से जो है इस अकाउंट को ओपन आप कर सकते हैं, यहाँ पर आपको ज़्यादा प्रोसेस नहीं करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं नो मेंटेनेंस बैलेंस, यहाँ पर आपका किसी भी प्रकार से है जो बैलेंस यहाँ पर आपको रखना नहीं पड़ेगा, जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में बता दिया, इनके पूरा zero balance account होने वाला है। और भी इसके यहाँ पर आपको फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं banking solution as single touch, यानी कि सिंगल टच में ही आपका बैंकिंग यहाँ पर प्रोवाइड आपके हो जाती है। उसके बाद पेमेंट्स एंड टिकट बुकिंग आपको देखने को मिल जाएगा और इंटरनेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग और डेबिट कार्ड की सुविधा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। तो ये था इसका ओवरव्यू। अब इसके बात करते हैं इसके फीचर्स की। तो इसके फीचर्स में आ, देख सकते हैं यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार का आ जाएगा इंटरफेस। यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड के बारे में आपको बताया गया कि इसमें आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे। तो बेसिकली यहाँ पर आपका Aadhaar card, mobile number, email ID और पैन कार्ड, ये आपको जो है चार डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए। अगर आपका इसमें से एक भी डॉक्यूमेंट मिस है तो आप इस अकाउंट को ओपन नहीं कर सकते। पैन कार्ड यहाँ पर आपका अनिवार्य है। उसके बाद फ्रेंड्स बात करते हैं इसकी एलिजिबिलिटी की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके एलिजिबिलिटी में आपका जो है इंडियन नागरिक होना ज़रूरी है और आपका जो है उम्र जो है 18 साल से ऊपर होना चाहिए, तो ये आपका ये अकाउंट ओपन हो सकता है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वार्टरली एवरेज बैलेंस के बारे में बताया है, तो मैंने आपको शुरुआत में बता दिया ये पूरा जो है zero balance account होने वाला है। इसके बाद फ्रेंड्स बात करते हैं इसकी वैलिडिटी की। तो इस अकाउंट की वैलिडिटी आपको जो है 12 मंथ की मिलेगी, क्योंकि हम जो यहाँ पर फुल केवाईसी नहीं करने वाले हैं। आप 12 मंथ होने के बाद आपको जो है निकटतम ब्रांच के अंदर विजिट करना है, वहाँ पर आपको फुल केवाईसी करवा लेनी है। उसके बाद आप जो है 12 महीने से अधिक इस अकाउंट को यूज कर सकते हैं। फिलहाल के लिए आप अगर आप पूरी अगर आप केवाईसी नहीं करवाते हैं तो यहाँ पर आपको जो 12 मंथ का आप जो इस अकाउंट का लाभ उठा सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स हम बात करते हैं इसके मैक्सिमम परमिशन बैलेंस की। तो ये क्या होता है, ये अगर आप जो है कैश डिपॉजिट करते हैं या कैश विड्रॉल करते हैं उसकी लिमिट होती है, तो आप जो एक दिन एक दिन के अंदर जो है 1 लाख उठा सकते हैं और या आप डिपॉजिट कर सकते हैं। दूसरे दिन भी आप 1 लाख उठा सकते हैं या आप डिपॉजिट कर सकते हैं, लेकिन तीसरे दिन आप जो है इसमें बैलेंस नहीं उठा सकते हैं, नहीं आप डिपॉजिट कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कम्युनिटी जो क्रेडिट और डिपॉजिट है वो आप फाइनेंशियल ईयर में 2 लाख ही कर सकते हैं। एक साल में आप जो है 2 लाख या तो उठा सकते हैं या इसमें क्रेडिट कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स हम बात करते हैं इसके डेबिट कार्ड की। तो यहाँ पर आपको जो है डेबिट कार्ड वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं you can request for a physical debit card. आप जो है डेबिट कार्ड के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं। जब आप अकाउंट ओपन कर सक करें उस समय आपको जो है ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स हम बात करते हैं इसके कैश विड्रॉल के बारे में। तो आप जो यहाँ पर कैश विड्रॉल की भी फैसिलिटी आप देख सकते हैं।
आप जो अपने एटीएम कार्ड से कैश विड्रॉल भी कर सकते हैं, कैश डिपॉजिट भी की भी यहाँ पर आपको सुविधा देखने को मिल जाएगी। और भी यहाँ पर आपको जो अकाउंट फंडिंग की देखने को व्यवस्था मिल जाएगी। यहाँ पर आप नेफ्ट के माध्यम से या यूपीआई आईडी के माध्यम से आप जो अकाउंट में फंड ट्रांसफ़र या जो है विड्रॉल कर सकते हैं। उसके बाद एसएमएस अलर्ट्स भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थे इसके फीचर्स। अब आप चुके हैं यहाँ पर टर्म और कंडीशन भी इसके यहाँ पर देख सकते हैं और साथ में आपको अदर टर्म्स और कंडीशन भी आप देख सकते हैं। हालांकि इतने खास नहीं है तो मैं यहाँ पर आपको जो एक एक करके नहीं बताऊंगा। उसके बाद एफएक्यू पर आपको आ जाना है। एफएक्यू पर आओगे तो आपके आपके मन में जितने भी यहाँ पर आपके डाउट होंगे वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। हालांकि जितने भी हैं मैंने आपको शुरुआत में बता दिए हैं। अब यहाँ पर आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। अब फ्रेंड्स बात करते हैं इसको अकाउंट को अप्लाई कैसे करना है। तो अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपको सिंपल सा अप्लाई नाउ वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप अप्लाई नाउ वाले बटन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। उसके लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको जो अपना ईमेल आईडी डालना है। ईमेल आईडी डालने के बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगी और ईमेल आईडी पर भी आपकी एक ओटीपी आएगी, उसको वेरीफाई करना, ओटीपी नहीं आएगी, एक लिंक आएगी, उसको वेरीफाई करना ज़रूरी है। उसके बाद सारों में यहाँ पर आपको चेक बॉक्स पर क्लिक कर देना है। जैसे चेक बॉक्स पर क्लिक करोगे तो नीचे आपको जो है इसका नेक्स्ट वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो मैं ये सारी डिटेल्स भर देता हूँ। डिटेल्स भरने के बाद आपको मैं आगे की प्रक्रिया करके बताऊँगा। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ईमेल पर लिंक आ जाएगी। साइड में आप स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं, मोबाइल में यहाँ पर मुझे लिंक प्राप्त हो चुकी है। उस लिंक पर आपको क्लिक करना है और वेरीफाई यानी कि वेरीफाई कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आप जो नीचे आओगे तो यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर भी एक ओटीपी आ जाएगी। ओटीपी को यहाँ पर आपको डाल देना है। तो मैं यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। तो फ्रेंड्स मैंने मोबाइल नंबर डाल दिया है और ओटीपी डालकर इसको वेरीफाई कर दिया है। जैसे आप वेरीफाई करोगे उसके बाद यहाँ पर आपको जो है सारे चेक बॉक्स पर आपको क्लिक कर देना है। अगर ये चेक बॉक्स पर क्लिक नहीं हो रहा है तो उसके लिए यहाँ पर आपको क्या करना है, नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आसमानी कलर के अंदर जो है F A T H disclaimer ये लिखे हुए, इस पर आपको क्लिक करोगे तो एक्सेप्ट पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका जो चेक बॉक्स पर क्लिक हो जाएगा। इस पर भी आपको जो है एक्सेप्ट पर क्लिक कर देना है तो ये भी चेक बॉक्स पर आपका क्लिक हो जाएगा। तो इसके बाद सी के वाई सी टर्म्स इस पर आप क्लिक करोगे, उसके बाद ये भी आपका जो है चेक बॉक्स पर क्लिक हो जाएगा। उसके बाद आपको जो है नेक्स्ट वाले प्रोसेस पर क्लिक कर देना है। तो ये हमारा पच्चीस परसेंट जो है काम कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो अपना PAN card number, Aadhaar card number डालना है। ये डालने के बाद आपको जो यहाँ पर चेक बॉक्स पर क्लिक कर देना है, फिर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो हमने यहाँ पर ये डिटेल्स भर दे दी है। डिटेल्स भरने के बाद यहाँ पर आप जैसे करोगे तो आपके जो है आधार कार्ड से रिलेटेड मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी आ जाएगी। उस ओटीपी को यहाँ पर आपको डाल देना है। डालने के बाद सिंपल सा आपको जो है नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो मुझे यहाँ पर ओटीपी मिल चुकी है। हम ओटीपी यहाँ पर आप डाल देते हैं। ओटीपी डालने के बाद यहाँ पर आप सिंपल सा जो है नेक्स्ट पर क्लिक कर दोगे। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपके जो है आधार कार्ड से जितने भी रिलेटेड जो यहाँ पर डिटेल्स थी वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। आपका फोटो यहाँ पर आ जाएगा, डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा, एड्रेस वगैरह सारा कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी ब्रांच सेलेक्ट करनी है, आप कौन से ब्रांच में अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, नज़दीकी ब्रांच चाहिए आप सेलेक्ट करें। उसके बाद आपको जो है यहाँ पर एड्रेस वेरीफाई कर देना है। अगर आपका सब कुछ सही है तो आपको सिंपल सा यहाँ पर आपको जो है प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपको थोड़ा सा वेटिंग करना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ जानकारी पर्सनल डिटेल्स यहाँ पर आपसे पूछी गई है, तो यहाँ पर डाल देनी है। जैसे यहाँ पर आपको जो रिलीजन क्या है वो उस रिलीजन को डाल देना है। उसके बाद नंबर ऑफ डिपेंडेंट्स के आपके ऊपर कितने लोग डिपेंड्स है वो आपको यहाँ पर डाल देना है, जितने भी हैं। ये डालने के बाद सिंपल से आपको जो है डिसेबिलिटी वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अगर आप हैं तो येस कर देना, अगर नहीं है तो नो पर क्लिक कर दे। उसके बाद प्लेस ऑफ बर्थ पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो अपना एम्प्लॉयमेंट सेलेक्ट करना है, आप कौन सा कार्य करते हैं, एनुअल इनकम यहाँ पर आपको डालनी है। एनुअल इनकम डालने के बाद उसके बाद यहाँ पर आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, मतलब आप ओबीसी में आते हैं या अदर में आते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको जो ऑक्यूपेशन सेलेक्ट करना है, ऑक्यूपेशन सेलेक्ट करने के बाद जो है यहाँ पर आपको मैरिटल स्टेटस देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जो भी है यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद नीचे आ जाना है। यहाँ पर आपको नॉमिनी ऐड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको नॉमिनी अगर ऐड करना है तो यस पर क्लिक करना है, अगर नहीं करना है तो नो पर आप क्लिक कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर फिलहाल नो पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको सिंपल सा प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर आप एडिशनल सर्विस कौन कौन सी लेना चाहते हैं, जितने भी लेना चाहते हैं उस पर आपको क्लिक कर देना है। सारी जो है यहाँ पर फ्री में देखने को मिल जाएगी। तो हम जो है सारी डिटेल्स यहाँ पर जो है सारा चेक बॉक्स पर यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो आपकी जो एप्लीकेशन की प्रीव्यू आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर कुछ इसमें मिस्टेक है तो आप जो है सिंपल सा एडिट पर क्लिक कर सकते हैं, वरना आप सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक कर दें। जैसे ही सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉन्ग्रेचुलेसन, आपका जो यू आर एन नंबर आ जाएगा। Your account opening application is submitted successfully, आपकी जो है जो है अकाउंट एप्लीकेशन सबमिट हो चुकी है। अब आपका शानदार से यानी कि आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। उसके लिए आपको जो वीडियो केवाईसी करनी पड़ती है, वीडियो केवाईसी के लिए आपका जो है एक ईमेल पर आपको लिंक मिल जाएगा। उस लिंक पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो वीडियो केवाईसी आपकी ओपन हो जाएगी। आपको अपना आधार कार्ड और पैन कार्ड यानी कि तुरंत यानी कि रखना है, रेडी रखना है। आपको वीडियो केवाईसी कंप्लीट होने के बाद सिंपल सा आपका जो अकाउंट सक्सेसफुली ओपन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। और फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपका यहाँ पर अपने डेबिट कार्ड या चेकबुक्स के लिए अप्लाई किया है तो विद इन सेवन डे के अंदर आपका जो है अपने एड्रेस पर आपके यहाँ पर आपको चेकबुक्स और डेबिट कार्ड देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर अकाउंट नंबर से आप ट्रांजेक्शन वगैरह आसानी से कर सकते हैं। तो आई होप ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।